हलो दोस्तों नमस्कार नर्सी टेडर्स यूटूब चैनल में आप सभी का तह दिल से स्वागत है दोस्तों मैं इस यूटूब चैनल पे जो भी वीडियो बनाया जाते हैं साथे एजुकेस्टनल परफस के लिए होते हैं कोई भी टेट ले एन इवेश्मेंट करने से पहले अपने फैनेंस एडवरियर की सलाज़ोग ले लिजेगा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में टेलिग्राम चैनल का लिंक है आप उसमें जोईन हो जाईएगा वाटसेप ग्रूप का लिंक है उसमें भी जोईन हो जाईएगा दोस्तो अभी जो हम इस स्टॉक को बनताने वाले हैं वो टुरेंटो फार्मा फार्मास्योटिकल लिमिटेड कमपनी का नाम है इस स्टॉक के अंदर ये ओल्टाइम हाई पे है और मुझा मानना है कि इस स्टॉक के अंदर अभी भी पोटेंसियल है कि इस स्टॉक के अंदर अभी भी आपको 10 to 20 परसेंट का अभी भी मोमेंटम इसके अंदर दे सकता है तो रेंटो फार्मा के अंदर तो हम इसके financial balance sheet पर भी नज़र डालेंगे, साथ में इसके technical analysis के साथ fundamental analysis की बात करेंगे, अभी तक कि इस stock ने कितना return दिया है, all time high और one month, one year में इस stock ने कितना return दिया है, इस बारे में भी बात करेंगे, company का market capital कितना है ये भी बात करेंगे, और अभी तक कि company क्या क्या कर रही ह इसके बारे में भी बात करने वाले हैं, तो overall वीडियो में बने रहीएगा, one by one, step by step, सारा कोश डिसकस करने वाले हैं, Toronto Pharma, pharmaceutical company है, जिसमें ये pharmaceutical group में काम करती है, जो pharma sector की company है, इस stock currently ये run कर रहा है, 3,215 पे ये stock trade करता हुआ, नजर आ रहा है Toronto Pharma की बात करें, अगर ये stock की बात करें, तो ये stock 5 days में जो return दिया है, करीबन 2% का return, 2.3% का return दिख रहा है, one month का return देखा जा है, तो करीबन 4% का return, 4.25% का return दिख रहा है तो मतलब 6 month के अंदर इस company के अंदर कुछ ज़्यादा उलट फेर नहीं हुआ है, ये मानकर आप कह सकते हो, कि ये company 6 month के अंदर सिर्फ 1.500 पॉइंट तक का ही moment दिया है, अगर one year का return देखा जा है, तो company के अंदर सिर्फ 7% का return दिया है, तो इस company में सिर्फ 7% का return दिया है, जो करीबन one year का return दिया है, तो ये company ने 27% का return दिया है, और 27% का return दिया है, जिसमें 642 रुपेय तक का return, मतलब ये तरह से कह जा सकता है, कि 2400 से ये company, 2450 रुपे से ये company उठकर 3000 तक के करीब में ये आई है, करीबन अब गर maximum year, अभी तक का ये company 5 year का return दिया है, तो कुछ ज़्यादा नहीं है, ये company सिर्फ double हुई है, 112% तक का return दिया है, 5 सल में ये company यहाँ पे दिख रहा है, 112% तक का return दिया है, और 7 में ही company का अ तो company का अभी तक का results है, 21,222% तक का return ये company दिया है, 21,222% तक का return ये दिया है company में, करीबन ये company अभी जो current price में अभी तक का इसने momentum दिया है, 2,188 रुपे तक का, करीबन, ये company जब listed हुआ था, तब ये company का price था, 14 रुपे है, ये company का price था, 14 रुपे 24 पैसे के करीब में, 14 रुपे 8 पैसे के करीब में, इस company का price था, अभी देखा जाए, तो इस company का, करीबन, maximum year, 2001, 6 जुलाई, 2001 को ये company लिश्ट हुआ था, 6 जुलाई, 2001 को ये company listed हुआ था, 14 रुपे 8 पैसे पर, और ये अभी company का price है, 3,002 रुपे, तो एक तरह से कह सकते हो, कि आप ये 20 साल के अंदर, इस company ने, आपका पैसा, 21,22% तक का return दिया, अगर आपने, 10,000 रुपे लगाया है, तो समझ लिजिए, आपका पैसा, कितना गुना हो गया है, इस company का, अगर 10,000 रुपे इन्वेस्टमेंट किया होता, इस company में, अगर आपने 10,000 रुपे इन्वेस्टमेंट किया होता, 2001 में, तो अभी ये company आपको return में, अभी आपको 21,000 रुपे तक का, 22,000 रुपे तक का approach आपको return देता हुआ, नजरा सकता था, करीबन 20 साल में 10,000 का 20,000 रुपे, 21,000 हो गया होता, ये प्रेंटो फार्मा सिटिकल कमपनी के अंगर, चलिए बात करते हैं, इसका fundamental analysis का, फिर उसके बाद technical analysis की बात करेंगे, कमपनी का market capital की बात करें, तो 50,882 करोर का market capital है, और इसका face value 5 है, और ये अभी book value पर share है, 344 रुपे 94 पैसे का, अभी तक इस company का जो upper circuit limit तब 3240 रुपे का open हुआ था, ये company 2944 रुपे का, जो अभी तक lower circuit में जो लगा था, तो overall देखा जाए, तो company sectorial PE जो है 49% तक का है, और भी details और भी नीचे हम देखते हैं, company का 3 year CSGR दिखा जाए, company के अंदर 3 year CSGR ग्रोथ देखा जाए, तो revenue में growth 8.7% तक का है, net profit जो उसका 3 year का है, 25% तक का revenue growth देखने को मिला है, operating profit जो है 22%, 22.6% तक का 3 year के अंदर इसके अंदर आपको देखने को मिला है profit के अंदर, अभी तक consolidated अगर profit देखा जाए, तो revenue के अंदर लगातार growth आपको दिखने दिख रहा है, जो आपको लगातार growth में ही आपको दिख रहा है, लगातार growth revenue के अंदर देखने को मिल रहा है, consolidation quarterly results में देखा जाए, तो 2017, 2018, 2019, 2020 और 2021 के अंदर लगातार इसके revenue के अंदर growth दिख रहा है हमारे को, net profits की बात करें, तो ये COVID का impact इसके अंदर भी दिख रहा है, COVID का impact और COVID के impact के बाद एक लगातार बड़ोत्री भी देखने को मिल रहा है, net profits के अंदर, तो net profits भी एक earning per share की बात करें, तो earning per share जो impact परा था 2021 का, वो earning per share के बाद में एक अच्छा खासा recovery, 2020 और 2021 के अंदर देखने को मिल रहा है, ठीक उसी परकार से, BPS के अंदर भी एक अच्छी recovery के साथ साथ, एक अच्छा constant, कुछ समय constant लगातार बढ़ता हुआ, और एक अच्छा growth भी दिखने को मिल रहा है, return on equity की बात करें, तो return on equity जिस परकार से 2019 के अंदर impact पराता, उसके बाद से यह company लगातार, return on equity के अंदर भी अपना perform करता हुआ, दिख रहा है, debt to equity, लगातार अपने debt को कम करता हुआ, company नजर आ रहा है यहाँ पे, जो यहाँ पे लगातार decrease करता हुआ, debt के अंदर, 2019 के अंदर जो उनका, जो impact पराता COVID का, वही उसके बाद से यह लगातार, यह 2018 के बाद से, इन्होंने लगातार अपने debt को कम किया है, तो एक तरह से बढ़ियार, एक तरह से balance sheet भी एक अच्छा कहेंगे, और debt भी धिरे-धिरे कम कर रही है, यह company और साथ में ही, revenue, net profits में भी increment दिखने को मिल रहा है, उसके बाद यह टुरेंटो फार्मा का डेली का चार्ट है, और डेली का चार्ट टुरेंटो फार्मा में आप देख सकते हो, कि यह के strong breakout हमें दिख रहा है, एक यह जो आप green candle यहाँ पे जो यह line गिचा गया है, state line, वो आप देख सकते हो, कि वो डेली चार्ट पे breakout दिख रहा है मुझे, अभी मैं हटा देता हूँ, यह breakout यह यहाँ पे इस stock के अंदर 3035 का अपर सर्कृट लगा हुआ है, उसके बाद से यह stocks लगाता रेंज में ही trade कर रहा था, यह range में जो trade कर रहा था stock, और मुझे लग रहा है कि इस stock के अंदर यह range breakout हमें दिख रहा है, short term में, इस stock के अंदर short term जो range breakout मुझे दिख रहा है, इस stock के अंदर, और एक Monday के दिन, अगर 3010 के भव निकलता है, तो इस stock के अंदर जबरदस momentum हो सकता है, जो आपको short term में इस stock का price जो आपको मिलेगा, short term, medium term, और short में ही long term में इस stock का क्या price है, क्या target है, वो सारे कुछ पताने बाला है, देखिए, इस stock के अंदर यह बाला range जो है, breakout हो चुका है, अगर मुझे लगता है कि 3000 के अबब इस stock का closing होना ही, इस stock का यह साबित करता है, कि आने वाले दिनों में यह stock के अंदर अच्छा performance देखने को मिल सकता है, अभी तक कि इस stock के अंदर 3000 के अबब closing नहीं देने के कारण, इस stock के अंदर momentum नहीं देखने को मिला था, अगर टुरेंटो भार्मा के अंदर 3000 के अबब closing देना एक positive sign है, कि आपको short term के अंदर इस stock के अंदर एक अच्छा momentum देखने को मिल सकता है, तो अगर आपको intra day के बिहाब से अगर आप trading करते हो, तो intra day के बिहाब से आप इस stock को buy कर सकते हो, तो 3010 के अबब निकलता है, 3010, 3010 के अबब निकलता है, तो buy करना है, अगर कोई aggressive trader है, तो 3000 के नीचे अगर आपको इस stock के अंदर buy करके hold करते हो, तो आपको definitely इस stock के अंदर 3040 का first target, intra day के बिहाब से 3040 का first target, और दूसरा है, 3080 रुपे तक का target मुझे लगता है, मेबी अगर इसको भी break कर देता है, तो मुझे लगता है कि इस stock के अंदर 3120 रुपे तक का target आसानी से achieve होता हुआ नजराएगा, ट्रेंटो फर्मा को intra day के बिहाब से, अगर 3000 के नीचे अगर मिल जाता है, तो आपके अंदर opportunity है, buy करके hold करने के लिए, साथ में ही, जो positional traders हैं, 3000 के नीचे अगर इस stock के अंदर आपको मिलता है opportunity buy करने का, तो 3000 के नीचे अगर मिल जा है, तो आपको opportunity है इस stock को अंदर buy करके hold करने का, ये stock, ये 2800 से लेकर 3000 का एक range है, जो ये बना कर बैठा हुआ, 2850 रुपया से लेकर, 3000 का एक range, 1500 रुपय का एक range बना कर ये stock, बहुत दिनों से एक महीने से एवप ये trade करता हुआ, आपको यहां से दिख रहा होगा, 3000 से यहां से लगातार stock range में बना कर ही trade कर रहा है, करीबन एक महीना spend करने के बाद, इस stock ने breakout दिया है, सुक्रबार को Friday के दिन, और मुझे लगता है कि यह breakout आने बाले दिनों में, positionally से stock का target हमें लगता है, 3300 से लेकर आपको 3700 रुपय तक का target आपको achieve करता हुआ, देखने को मिलेगा, मगर short term target इसका 3250 से लेकर 3400 रुपय तक का definitely touch करना चाहिए, क्योंकि market में कोई security नहीं होता, इसलिए आप कोई भी investment और trading करने से पहले, अपने financial advisor की सलाः definitely ले लिजेगा, short term target 3250 से लेकर 3500 रुपय तक का target, टोरेंटो फार्मा में दिख रहा है मुझे, लंबी अबधी में अगर आप देखना चाहते हो, तो 3700 रुपय तक का 3400 और 3700 रुपय तक का target टोरेंटो फार्मा में मुझे दिख रहा है, क्योंकि ये range breakout एक महिना spend करने के बाद इस stock में breakout दिख रहा है, और short term investor 3250 से लेकर 3500 रुपय तक का target और intraday traders, 3200 के नीचे अगर कोई aggressive है, 3200 के नीचे अगर कुछ गिरावट किसी कारणवस मिल जाता है, तो आप वहाँ बना कर position बनाईए, 2850 रुपय का estoplus, 2800-2850 रुपय का estoplus लगा कर hold किजिए 2-3 दिन तक, torrento pharma आपको definitely 3250 रुपय तक का target देखने को मिल सकता है, 3400 रुपय तक, और लंबी अबदी के trader, 3500 से लेकर 3700 रुपय तक का target, torrento pharma के अंदर देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत दिनों के बाद एक range breakout यहाँ पे दिख रहा है, torrento pharma के अंदर, आप भी swim से भी research कर जिएगा, आपको definitely पता चल जागा, और साथ में ही weekly chart में अगर देखा जाए, weekly chart में भी देखा जाए, तो एक जवरदस्ट breakout दिख रहा है, मुझे प्रेंटo pharma के अंदर, monthly chart एकदम strong दिख रहा है, monthly chart पर भी, breakout दिख रहा है, daily chart पर भी breakout दिख रहा है, मतलब overall सारे chart पर, ये stock breakout में ही दिख रहा है, मुझे और तो मुझे लगता है, कि Monday के दिन इस stock के अंदर, एक अच्छी rally आपको देखा, quarterly chart के अंदर भी देखा जाए, ति इस stock के अंदर breakout ही है, overall stock बहुत ही powerful breakout देने की कागार पे है, बाकी company की analysis देखा जाए, तो 26 analyst ऐसे हैं, जो company को कह रहा है, कि company strong buying opportunity है, 26% लोग, और buying कह रहा है, सिर्फ 29% लोग, और hold कह रहा है, 30% लोग, overall देखा जाए, तो company का buying जो perform है, अंदर perform, ये करीवन company 80% तक ऐसे बन्दे है, जो इस stock के अंदर 92% तक ऐसे बन्दे है, ये कह रहा है कि buy करके hold करने के लिए ही company को analyst कर रहा है, साथ में ही analyst का जो target इन्होंने recommend किया है, वो average 860 है, low buy 250 का है, और high 3650 रुपे तक का है, इसके अंदर में target को recommend कर रखा है, 3650 रुपे तक, तो 3650 रुपे तक भी अगर target मिल जाता है, तो बहुत है, अगर मेरा short term का target, अगर 3250 रुपे अ, 3350 रुपे भी चला जाए, तो बहुत अच्छा है, इसके अंदर, मगर ये हमारा analyst जो है target, यहाँ पे सही साबध्य हो रहा है, ठीक उसी परकार से support and resistance, जो यहाँ पे analyst recommend कर रहा है, और एक lower level पे ही, इन्होंने हमने buy करने का recommend किया है, अगर ये कल breakout होता है, तो ये definitely, ये 3250 रुपे तक का target, achieve करता हुआ, short term में देखने को मिल सकता है, तो बस इस वीडियो में इतना ही है, ट्रोरेंटो फार्मा हमारा target, stop loss, सबकुछ इसके अंदर है हमारे, और company के अंदर बहुत ही, strong breakout मुझे लग रहा है, और मंडे के दिन 3000 के एबब closing देना ही, ट्रोरेंटो फार्मा का एक अच्छा sign है, और short term में ये company अच्छा move दे सकती है, तो आप अपने radar पर रखिएगा, कोई भी investment और trading करने से पहले,